हेलोफ्रेंस आज कैसे session मेंं लोग डिसकस करेंगेть Divisibility Rule All Divisibility Rule का मतलब है कौन से number與 से divide होता है कैसे हम लोग पता करते हैं तो Divisibility Rule का थोड़ा सा idea होना जरूरी है यह नहीं तो क्या होता है कि कोई division आता है तो हम लोग करके divide करके check करते हैं इससे डिवाइड होगा, कि नीए, तो वो आपको एक एक करके चेक नहीं करना होगा, थोड़ा सा गार आईडिया रहेगा, तो क्या है कि हम लोग अंदाज़ लगा सकते हैं, हाँ, इस नमबर से तो ये डिवाइड हो जायगा, तो चलिए, थोड़ा सा मुझे अपको देख त करके बता सकते हो हा हाँ यह किस से डिवाइड होगा किस से डिवाइड नहीं होगा तो श्टाट करते हारा है हम लोग वह टेर वंसे तो सारा नमबर डिवाइड हो कि एवडिा नमर को इस डिवसीबल उड़ा वाइवन तो वनmother दीसलिट दें दू 2 से कैसे पता करेंगे 2 से जब किसी नंबर को डिवाइड करना हो तो last digit देखते है last digit should be 2, 4, 6, 8 और 0 जब किसी नंबर को 2 से डिवाइड करना हो तो उसका last digit देखते हैं last digit अगर 2, 4, 6, 8, 0 तो वो 2 से डिवाइड हो जागा otherwise divide नहीं होगा जैसे 2, 1, 4, 3, 6, 2 ये नंबर 2 से डिवाइड हो जागा क्यों? क्योंकि इसका last digit 2 है, बाकि डिवाइड से हमको कोई मतलब नहीं है last digit 2 है, मतलब 2 से डिवाइड हो जागा, ठीके फ्रेंड्स next number 3 3 से कोई नंबर कब डिवाइड होगा? जब उसके सारे digits का sum sum of the digits should be divisible by 3 3 से जब किसी नंबर को डिवाइड करना होता है तो हम लोग क्या करते हैं? उसके सारे digits को आड करते हैं 3 से डिवाइड होना चाहिए, मतलब 2 1 4 1 6 2 जैसे आप एक number है 2 1 4 1 6 2 ये 3 से डिवाइड होगा कि नहीं? तो सारे digits को आड करते हैं 2 plus 1 3 3 plus 4 7 7 plus 1 8 8 plus 1 14 14 plus 2 16 तो हम पता 16 3 से divisible नहीं है इसका मतलब ये number भी 3 से divisible नहीं होगा एक बाइफिर से देख लेते हैं 2 plus 1 3 3 plus 4 7 7 plus 1 8 8 plus 6 14 14 plus 2 16 तो ये number 3 से divisible नहीं होगा एक और number चेक करते हैं 3 1 5 2 4 4 3 plus 1 4 4 plus 5 9 9 plus 2 11 11 plus 4 15 15 plus 4 19 19 भी 3 से divisible नहीं है इसका मतलब ये number भी 3 से divisible नहीं होगा अगर इस question में इस number में यहाँ पे एक और digit होता 2 तो इसका summation आता है 21 तो ये 3 से divide हो जाता है सारे digits को add करना और add करने के बाद जो हमें number मिलेगा वो 3 से divisible होना चाहिए चाहिए next number आएगा 4 4 से कैसे पता करते हैं last two digits last two digits form the number should be should be divisible by 4 देखिए क्या लिखा last two digits form the number last two digits जो number बना रहा वो divisible होना चाहिए 4 से मतलब suppose 1 4 1 6 2 4 ये number 4 से divisible है की नहीं कैसे पता करें तो यहाँ आप देखिए लिखा last two digits form the number यहाँ पर last two digits क्या number form कर रहा 24 बाकि digits हमको कोई मतलब नहीं जब 4 से divide करना last two digits कौन सा number बना रहा 24 बना रहा और हमें पता है कि 24 4 से divide होता है इसका मतलब ये number भी 4 से divide हो जागा 4 के divisibility के केस में बाकि digits का कोई मतलब नहीं होता सिर्फ हम लोग last का two digits देखते है वो कौन सा number form कर रहा जैसे number है 381622 ये number 4 से divisible है ये number 4 से divisible नहीं है क्योंकि इसका last का two digits 22 है and 22 is not divisible by 4 तो ये number 4 से divide नहीं होगा next 5 5 simple है सिर्फ last digit देखना 5 से कोई number तभी divide होगा जब उसका last digit 0 और 5 में से कोई एक number last digit हमको देखना 0 और 5 में से कोई एक digit होगा तभी वो 5 से divide होगा otherwise divide नहीं होगा 2 1 3 7 1 6 ये 5 से divide नहीं होगा क्योंकि इसका last digit 6 है 3 2 4 1 5 5 ये 5 से divide हो जाएगा because इसका last digit 5 है तो 5 के case में हम लोगो सिर्फ last digit देखना होता है ठीक है इसको मैं rough कर देता हूँ आपनों एक एक चीज़ note करते जाना हम लोगो इस session में 1 से 15 तक का divisality rule देखेंगे और next session में 16 to 30 तक का या 16 to 25 तक का खर लेंगे बहुत जादे याद करने का ज़रत भी नहीं है at least 25 तक का आपको पता होना अच्छे divisality rule तो हम लोगो इस session में 15 तक कर लेंगा next session में 25 या 30 तक जो भी हो तो next number is 6 तेकि 6 का अपना कोई rule नहीं होता divisality rule 6 dependent होता किसके उपर 2 and 3 के उपर number should be divisible by both 2 and 3 कोई number 6 से तभी divide होगा जब वो number 2 and 3 दोनों से divide होता है किसी एक से नहीं बोथ लिखावा देखे दोनों से होना चाहिए number should be divisible by both 2 and 3 अगर कोई number 2 से divide होता और at a time वो 3 से भी divide होता तब वो 6 से divide होगा जैसे 1, 5 1, 6 2, 4 ये 6 से divide होगा कि नहीं तो 6 का rule क्या number should be divisible by both 2 and 3 मतलब हमें 2 से भी check तरना 3 से भी तो 2 और 3 दोनों से check तरना होगा तो 2 से तो divide हो रहा क्योंकि 2 का rule क्या था हम जों सिर्फ last digit को देखते हैं last digit 4 है मतलब 2 से divide हो गया अब 3 से check करते है 3 का rule है कि सबको add करना सबको जब add करें 1 plus 5 6 6 plus 1 7 7 plus 6 13 13 plus 2 15 15 plus 4 19 और हमें पता है कि 19 3 से divide नहीं होता इसका मतलब ये number 6 से divide नहीं होगा 2 से तो divide हो गया लेकिन 3 से नहीं होगा तो 6 से divide नहीं हो 6 से divide तब होगा 2 से भी divide हो 3 से भी और number देखते है 5 1 2 4 3 3 1 2 कैसे पता करें 6 से divide हो 2 और 3 दोनों से check करका तो पहले 2 से check करते है check करने के ज़रूट नहीं last digit 2 है मतलब 2 से divide हो जाएगा अब 3 से चेक करेंगा 3 से चेक करेंगे सब को हम लोग add करते हैं 5 प्लस 1 6 6 प्लस 2 8 8 प्लस 4 12 12 प्लस 3 15 15 प्लस 3 18 18 प्लस 1 19 19 प्लस 2 21 और 21 3 से divide होता है इसका मतलब ये number 2 से भी divide हो रहा 3 से भी तो ये पूरा number जो भी 6 से divide हो जाएगा ठीक है friends आगे बढ करते हैं हम लोग जहां पर आपको doubt हो वीडियो के एक बार rewind करके देख लेना कभी कोई चीजा कर लिख नहीं पाए तो एक बार pause कर लेना वीडियो को next number is 7 7 से कोई number divide होता है कि नहीं कैसे पता करेंगे तो 7 से जब किसी number को divide करना हो तो number का जो last is it है उसको 2 से multiply कर दिजे नम तो नम बर से minus कर दीजे सब्त्राक्रेंग कर देना इसंडंबर से च्वाइस..? यासा लिख सकतें.. सब्त्रैक्प्प्प्राइक दे द.. क्वाट्रेक्प्प्प्राट्पव तू ताइम्स.. subtract that two times last is it from the rest from the rest subtract the two times last is it from the rest and difference should be divisible by seven and difference should be should be divisible by seven they carry her subtract that two times last is it from the rest difference should be divisible by seven last to your last visitors go to say multiply करके और उसको subtract कर दें किससे rest number से जैसे सब्कोस हमारे पास कोई number 112 ठीक है क्या लिखा सब्ट्रेक्ट दा two times last is it subtract the two times are twice of last is it last is it क्या है यहां पर two है इसको double कीजे two का double four और इसको minus करना किससे rest number से rest number हमारे पास क्या 11 11 minus four seven seven are मतलब यह seven से देखे and difference should be divisible by seven ठीक है सब्कोस हमारे पास कोई number है 317 यह seven से divide होगा कि नहीं कैसे पता करेंगे जो last digit है उसको double कर देजे last digit को हम लोगो double कर देना seven का double 14 और उसको subtract कर दें किससे subtract है जो rest number हमारे पास बचा हुआ 31 में से 31 मैंस 7 sorry 31 मैंस 14 31 मैंस 14 इस 17 यह seven से divisible नहीं है इसका मतलब यह number भी seven से divisible नहीं होगा इसको एक बार फिर से एक बार लेकर सौचता है सब्सक्राइब आरे पास number हमारे पास बचिए रेस्ट 51 51 में से इसको माइनस कीज़े डिफरेंस इस 35 35 डिविजिबल है seven से इसका मतलब यह पूरा number seven से divisible हो जाएगा क्लियर है और भी रूल है एक एक नंबर के लिए चार पांच छे रूल भी यह लेकिन हम लोग ज्यादा रूल पढ़के क्या करेंगे एक एक सिंगल सिंगल रूल या seven का और भी रूल है हर एक डिजिट का चार पांच रूल किसी का तीन दूल ऐसा है लेकिन हम लोग एक एक रूल ही याद रखेंगे next number is 8 8 के लिए क्या करना last three digits last three digits form the number should be divisible by 8 last three digits जो number बना रहा वो 8 से डिवाइड होना चाहिए अगर वो 8 से डिवाइड हो गया तो पूरा number 8 से डिवाइड हो जागा जैसे कि हमारे पास number है suppose 213314 sorry 213114 यह number है यह 8 से डिवाइड होगा कि नहीं तो rule कि last three digits form the number last three digits देखे कौन सा number बना रहे हैं पर number बना रहे हैं यहाँ पर 114 आपको सिर्फ 114 को चेक करना अगर 114 अगर 8 से डिवाइड हो गया तो यह पूरा number 8 से डिवाइड हो जागा तो 114 का आप चेक करें, यह 8 से डिवाइट होता है, 8 1 जा 8, 34, 8 4 जा 32, यह डिवाइट नहीं होता 8 से, इसका मतलब यह पूरा नमबर 8 से डिवाइट नहीं होगा, इसका मतलब यह नमबर 8 से डिवाइट होगा, इसका मतलब यह नमबर 8 से डिवाइट हो जाएगा, हम लोग सिर्फ यहाँ पर लाश्ट्री डिजिट को देखने हैं, चीक है, इसका मैं रफ करता हूँ, चलिए, तो नेक्ट नमबर है हमारा, नाइम, नाइम का रूल जो है, वो सिमिलर 2, 3 है, एक्जेक्ट सेब नहीं बोल से, अपने एकिन सिमिलर है, इसमें भी क्या करते हैं, सारे डिजिट्स हम लोग एड करते हैं, इसमें भी क्या करते हैं, सारे डिजिट्स को एड करते हैं, एड करने के बाद जो हमको नमबर मिलता, उसको नाइन से डिवाइड करके चेक करते हैं, सम अफ दा डिजिट्स, मतलब 4, 1, 2, 2, 3, 4, ये 9 से डिवाइड होगा या फिर नहीं होगा, क्या करेंगे, सारे डिजिट्स को एड करके देखेंगे, 4 प्लस 1, 5, 5 प्लस 2, 7, 7 प्लस 2, 9, 9 प्लस 3, 12, 12 प्लस 4, 16, सारे डिजिट्स का सम हमारे पास आए 16, और हमें पता है कि 16, 9 से डिवाइड नहीं होता है, इसका मतलब ये नमबर भी 9 से डिवाइड नहीं होगा, एक और नमबर देते हैं, 4, 5, 1, 2, 3, 4, ठीक है, इसको अगर एड करके हम देखें, तो 4 प्लस 5, 9, 9 प्लस 1, 10, 10 प्लस 2, 12, 12 प्लस 3, 15, 15 प्लस 4, 19, 19, 9 से डिवाइड नहीं होता, इसका मतलब ये नमबर भी 9 से डिवाइड नहीं होगा, ना, इनके केस में सारे डिजिट्स इसको एड करना, एड करने के बाद जो नमबर मिलेगा, उसको 9 से डिवाइड करके चक करना, next जो number है 10 10 तो बहुत इजी है last desert सिर्फ देखना last desert अगर 0 है तो 10 से divide होगा otherwise divide नहीं होगा 200 10 से divisible है क्योंकि last में 0 है 410 last में 0 415 ये 5 से divide divisible है 10 से divisible नहीं है क्योंकि last में 0 नहीं है last में 0 होगा तो 10 से divide होगा otherwise नहीं होगा next number जो बहुत ज्यादा important है 11 next number 11 11 से कैसे check करते देखिए 11 से जब किसी number को check करना कि वो divisible है कि नहीं तो क्या करें उसके alternating digit का sum निकाल लेंगा alternate digit का sum निकालने के बाएं दोनों sum को एक दूसरे से minus करेंगे जो larger होगा larger sum में से smaller sum को minus करेंगे और वो जो difference है वो 11 से divisible होना चाहिए पर मैं इसको लिग देता हूं form the form the alternating sum form the alternating form the alternating sum of digits that should be divisible by 11 form the alternating sum of digits that should be divisible by 11 alternating sum of digits मतलब suppose यहां पहले लिखा 214162 alternating sum मतलब हम लोग को यहां से add करना start करना और पहले odd place पे जो भी numbers odd place पे odd numbers नहीं odd place पे जो भी numbers से उसको add करेंगे odd place क्या पहले समझे यहां पे six digits 123456 तो जो फर्स्ट प्लेस पे थर्ड प्लेस पे फिफ्ट प्लेस पे होगा वो odd place पे जो second place पे फॉर्थ प्लेस पे और 6th place पे वो even place पे तो यहां पे अगर हम आड़ करना start देखिए odd place पे कौन कौन जा number है 2,4 और 6 यह odd place पे भले even numbers लेकि यह odd place पे पहले place पे 3rd place पे और 5th place पे तो इन सब को add करेंगे 2 plus 4 6 6 plus 6 12 अब जो बच यह even place पे जो numbers है देखिए even place second place पे 4th place पे और 6th place पे 1 plus 1 2 2 plus 2 4 दोनों का difference 8 अब 8 हमें पता है कि 11 से divide नहीं होता है इसका मतलब यह number भी 11 से divide नहीं होगा इसको यह फिर से समझते हैं odd place का number का add करना यह आप ऐसे भी सोच सकते हैं कि यहां से हम add करना start करें एक-एक digit को छोड़ करके add करें और second time में क्या करें जो बच यह उसको add करें एक और number लेते हैं आप देखिए 2 1 8 3 4 6 ठीक है यहां से add करना start करना आपको एक-एक digit शोड़ करके add करना पहले तो 2 प्लस 8 10 10 प्लस 4 14 अब जो बच गया digit उसको add किए देखिए 1 बच आब 1 प्लस 3 4 4 प्लस 6 10 दोनों का difference 4 दोनों का difference 4 मतलब यह 11 से divide नहीं हो difference या तो 0 होना चाहिए या तो 11 का कोई multiple या तो 0 होना चाहिए should be divisible by 11 का मतलब या तो 0 आएगा difference या तो 11 का कोई multiple आएगा तब ही divide होगा यह difference होना चाहिए यह difference होना चाहिए 0 और 11 का कोई multiple यानि 0, 11, 22, 33 तब यह divide होगा ठीक है अधर्वाइस डिवाइड नहीं होगा हमार जो नेक्स्ट नमबर है 12 12 डिपेंडेंट होता है जैसे कि 6 डिपेंडेंट है जैसे कि 6 डिपेंडेंट है 2 और 6 sorry 2 & 3 के उपर 12 में डिपेंडेंडेंट है नमबर शुड भी डिविजबल बॉधगि बोथ 4 & 3 कोई नमबर 12 से तब डिवाइड होगा जब वो फोर से डिवाइड हो और 3 से भी डिवाइड हो दोनों से एकर वो डिवाइड हो रहा मतलब वो 12 से डिवाइड हो जाएगा अब यहाँ पे एक question है, 4 और 3 क्यों लिए, क्योंकि 4 और 3 जा 12 होता है, 6 तू जा भी तो 12 होता है, 6 और 2 क्यों नहीं लिए, यह क्यों नहीं लिए हम लोग 6 और 2, 4 और 3 लिए 6 और 2 नहीं ले सकता है, reason है, इसका देखिए, आगे भी बहुत सारा number आएगा, वहाँ पे हम को divide करना, तो 4 से check करते है, 3 से check करते है, 6 और 2 चेक नहीं कर सकता, reason है, कि 6 और 2 co prime नहीं है, co prime क्या होता है, co prime दो ऐसा number का set होता है, जिसके बीच में कुछ भी common नहीं, 6 और 2 में देखिए 2 common है, इसलिए 6 और 2 नहीं ले सकता है, 4 और 3 में कुछ भी common नहीं है, तो 4 और 3 हम नो ले सकते हैं, तो ऐसा नंबर का सेट लेंगे, सपोस अगर आपको डिवाइड करना 72 से अगर पूछा जा रहा है, कोई नंबर डिवाइड होगा की नहीं, कैसे चेक करेंगे तो 8 और 9 चेक करेंगे, क्योंकि 8 और 9 जे 72 और दोनों को प्राइम है 18 और 4 नहीं ले सकते हैं, 8 और 9 ले सकते हैं, अगर हमें पता करना कोई नंबर 40 से डिवाइड हो रहा है या फिर नहीं, 40 से तो कैसे चेक करेंगे, 5 और 8, 10 और 4 नहीं कर सकते हैं, क्योंकि 10 और 4 को प्राइम नहीं है तो set जो लेते हैं वो co prime का set लेते है तो co prime का set लिए आ जाते हैं यहाँ पर 4 और 3 लेंगे और 6 और 2 नहीं ले सकते हैं यहाँ फिर एक और चीज़ चेक करते हैं 4 और 3 का LCM निकाले 12 आ जाएगा 6 और 2 का LCM निकाले 12 नहीं आएगा तो LCM भी आप देख सकते हो तो यहाँ पर 4 और 3 लेना है चलिए एक number डिवाइड कर रखे देख लेते हैं पहले तो उस हमारे पास number है 8,1, 3, 3, 2, 4 8,1, 3, 3, 2, 4 यह 12 से divisible है कि नहीं कैसे चेक करेंगे 12 से डिवाइड होता है कि नहीं हम लोगों चेक करना 4 and 3 दोनें से डिवाइड होना चाहिए 4 and 3 बोथ तो पहले चेक करते हैं 4 से 4 का rule क्या है last two digits देखते हैं हम लोग 4 का rule पढ़े थे last two digits क्या है 24 और हमें पता है कि 24 डिवाइड होता है 4 से चलिए 4 तो सेडिस्टाई कर रही है अब हमको 3 भी चेक करना 3 का rule क्या होता है सबको आइड करते है सबको आगर हम यहाँ पर आइड करेंगे 4 प्लस 2 6 6 प्लस 3 9 9 प्लस 3 12 12 प्लस 1 13 and 13 प्लस 8 that is 21 21 3 से डिवाइड होता है हाँ होता है इसका मतलब यह नंबर देखिये 3 से भी तैज़रोघ का इसका मतलब 12 से डिवाइड हो गया 12 से डिवाइड करना 4 से भी होना चाहिए 3 से भी होना चाहिए एक और नंबर लेते हैं 714216 अब यह 12 से डिवाइड होगा कैसे चेक करेंगे आपको 4 चेक करना 3 चेक करना दोनों स्रादिस सभ हाई करें तब 12 से डिवाइड होगा तो पहले 4 चेक करता है पहले 4 हम लोग इसलिए चेक कर रहे हैं क्योंकि पहले आपको पता सुल जा है ताकि आप आगे नहीं बढ़े 3 से चेक करने के लिए सब को आड़ करना है पड़ता है 3 plus 7 plus 1, 8, 8 plus 4, 12, 12 plus 2, 14, 14 plus 1, 15, 15 plus 6, 21, and 21 is divisible by 3. देखिए, 4 से भी divide हो गया, 3 से भी divide हो गया, इसका मतलब यह number 12 से divide होता है. इसको रफ कर देते हैं, 12 तक कर चुके हम लोग, session में हम लोग 15 तक कर लेंगे, और next session में इसके बाद हम लोग 25 या 30 तक देख लेंगे. चलिए, next number is 13. 13 का रूल क्या देखिए, 13 जब किसी number का उनको चेक करना, 13 से divide होता है, क्या करेंगे, last digit को 4 से multiply कर देंगे, last digit को 4 से multiply करने के बाद, उसको rest number में add कर देंगे, और add करने के बाद जो number मिलेगा, वो 13 से divide होना चाहिए. लिख देंगे, add 4 times the last number, last digit, 4 times the last digit to the rest, to the rest. and summation should be divisible by 13, समझे इसको देखिए, हमारे पाद suppose कोई number है, 117, यह 13 से divide, यह तो छोटा से number 117, 13 से divide होगा कि नहीं, क्या लिख है, add 4 times the last digit, 4 times the last digit, last digit क्या 7, इसको 4 times अगर करेंगे, 7, 4 जा, 28, add 4 times the last digit, इसको 4 times 28, और इसको add करना किसमे, rest number, rest number हमारे पाद 11 बचा हुआ, 28 plus 11, 39, अब सुचिए, 13 से divide होता है कि नहीं, तो हमें पता है कि 39, 13 से तो divide होता है, इसका मतलब यह number भी 13 से divide हो जाएगा, देखें, last digit, देखें, क्या लिकात, add 4 times the last digit to the rest, last digit क्या था 7, 7 को 4 times multiply किया 28, 28 में add कर दी, rest number को, और समिशन आया 39, 39, 13 से divide होता है, तो यह number भी 13 से divide हो जाएगा, एक और example लेते हैं, 434, ठीक है, आप तुरंट से बता सकते हैं, इसका 4 times, 4 times the last digit, इसका 4 times होगा 16, इसका add करेंगे, rest number में, किसमें, 43 में, 43 plus 16 is equal to 59, 43 plus 16 is 59, 59 13 के table पे नहीं आता है, इसका मतलब यह 13 से divisible नहीं है, ठीक है friends, यह तना easy है, अब यहाँ प एक और चीज़ है, देखिए, तो छोटा सा number था तो कर लिए, अगर बड़ा नंबर होता है, पांच डिज़िट, छे डिज़िट, साथ डिज़िट का होता है, तो हम लोग कैसे करते हैं, तो 13 के लिए एक और rule में आपको बताता हूँ, ऐसे मैंने बता है कि हर, हर नंबर का, चार, पांच, छे रूल भी है किसी किसी का, लेकिन उतना rule पढ़ने है ज़रत नहीं, लेकिन 13 में जरूरी है, क्योंकि यहाँ पे तो छोटा है, अगर बड़ा सा number, 6 डिज़िट का number होता है, तो अगर इसको 4 times करके add भी करते हैं, तब भी हमारे पास number बड़ा करते हम लोग, number जब 3 डिज़िट से बड़ा तो वो rule हम लोग लगाएंगे, क्या करेंगे, जो भी number है, उसका last 3 डिज़िट को अलग कर लेंगे, पहले, सपोज यहाँ पे number है, कोई 5 डिज़िट का number आया, last 3 डिज़िट को हम लोग कर लेंगे, यह rule इससे भी जाद है, last 3 डिज़िट को अलग कर, जैसे अलग कि यह number दो पाट में डिवाइड हो गया, इन दोनों का difference निकाल लेंगे, और वो difference 13 का multiple में आना चाहिए, पहले मैं इसको लिग देता हूँ, सबड़त बाट, कर दोनों कि अ? बाट यह from the rest separate the last three digits and subtract it from the rest difference should be divisible by 13 difference 0, 13, 26 0 or any multiple of 13 suppose हमारे पास number 213, 215 यह number है, ठीक है, क्या लिखा हो, separate the last three digits last three digits को अलग कर लिए, यहाँ पे six digits हो, five digits हो, seven digits हो हमको last three digits को ही separate कर रहे, यह rule और ज्याद़ easy कर दोता है, देखिया, last three digits को जैसे ही separate किया number two part में divide हो गया, पहला part में क्या है, two and three second part में 215, आपको दोनों का difference भी कालना, 215 is greater number, 2 is 115 minus 213, difference is 2, हमें पता 2 13 से divide नहीं होगा, इसका मतला यह number भी 13 से divide नहीं होगा, difference या तो 0 होना चाहिए, या तो 13 का कोई 5 digit और 5 digit और 6 digit और रूल से हमें, आपको last three digit को अलग करना है, separate करना है, तो 104 हमारे पास है last three digit, 104 और उससे पहले क्या हमारे पास number 91, 104 minus 91, तो इसमें से इसको जब आप minus करेंगे, तो हमारे पास number आएगा, 13 ही आ रहा है, इस बार number हमारे पास, 13 का multiple आगया, यह number 13 से divide हो जाए अगर यह number greater होता, तो इसमें से उसको minus करते है, अगर हमारे पास number होता, 315290, ऐसा number होता है, देखें, last three digit का लग कि यहां पे 290, और इज़र क्या, 315, यह greater इस बार, इसमें से इसको minus करें, 315 में से 290 को, क्या है 25, 13 का multiple नहीं है, यह number 13 से divide नहीं होगा, यह rule इतना इसके बार हैं बताते हैं, इसको रफ करते हैं, कुशिश कर यह हर चीज मोट डाउन करना, किस rule का फाइदा यह है, कि यह rule, यह तो 13 के लिए हम लोगा भी पढ़ रहे था, यह rule 7 पे भी काम करता है, 7 यह rule 7 पे भी, 13 पे तो काम करता है, यह 7 पे भी काम करता है, वहाँ जब 7 से, यह तो 13 से जब हम लोगा डिवाइड कर रहे है, तो difference देखना है, कि 0 या 13 का multiple, अगर 7 से डिवाइड कर रहे है, same rule से, तो difference होना चाहिए, 0 या 7 का multiple, same rule, एकदम same rule काम करेगा, इसको मैं रफ कर देता हैं, क्योंकि इसको हम लोग समझ रहे हैं इस rule को हम लोग समझ रहे and subtract it from the rest, यह 13 पे काम करता है, 7 साथ 7 पे भी काम करेगा, same होगा, last 3 digit को ही अलग करना, और जो difference है अगर वो 0 या 7 का multiple होना चाहिए, एक नमबर करके बताते हैं, जैसे हमारे पास नमबर है, 2, 1, 3, 1, 8, 7, यह नमबर 7 से डिवाइड होगा कि नहीं, same rule, last 3 digit का लग की 187 और इ 7 का भी same rule है, अच्छी यह rule 11 पे भी काम करता है, लेकिन वहाँ पर difference होना चाहिए, 0 और 11 का multiple, तो देखिए, यह rule कितना अच्छा है, एक rule आप याद रखें, 7 पे, 13 पे, 11 पे, 3 पे काम करेगा, और 3 सबसे important digit पे काम करेगा, 4, 60 से भी जी होता है, 7 पे, 11 पे, 13 पे, सबसे जादा difficulty यहीं पे आता है, और यही तीनों पे यह rule काम करेगा, देखिए, कितना फाइदा है, एक rule से तीनों नंबर का काम हो जाएगा, 7, 11, 13, 11 का एक rule हम लोग पहले पढ़ चुके है, alternating digit का साम, और यह दूसरा rule इस पे भी काम करेगा, 11, ठीक है, उस से हम लोग डिफरें and is it हमारा cover हो जा रहे है की rules, next हमारा 14, 14 से किसी नंबर को डिवाइड करना, चेक कर रहे है, क्या वो 7 से डिवाइड हो रहा, और 2 से डिवाइड हो रहा, नंबर should be divisible by both 2 and 7, 7 से कोई नंबर तभी, 14 से कोई नंबर तभी डिवाइड होगा, जब वो 2 से भी डिवाइड हो and 7 से भी डिवाइड हो, दोनों से डिवाइड होना चेक है, किसी एक से नहीं, हमारे पास अका नंबर है, 21342, यह 14 से डिवाइड होगा कि नहीं, आपको डिवाइड करके एक बार चेक करना, 2 से हाँ, 2 से तो डिवाइड हो रहा है, 2 से तो डिवाइड हो रहा है, last डिवाइड हो रहा है, last डिवाइड हो रहा है, 7 का रूल लगा कर देख लेते हैं, 7 का रूल क्या था अभी हम लोग पढ़ेते हैं, last 3 डिवाइड को नहीं हो रहा, इसका मैदला 14 से डिवाइड नहीं होगा, 14 से तब डिवाइड होगा, जब 2 से भी डिवाइड हो, 7 से भी डिवाइड हो, एक और नमबर करके देखता है, और रूल से आपको याद रखना, सपोर्थ हमारे पैस कोई नमबर है, 196, ये नमबर 14 से डिवाइड पहला रूल पढ़े ते याद कीजिए 7 का जो हम लोग पहला रूल पढ़े थे क्या था वो नंबर लास्ट इजट को डबल कीजिए 6 का डबल 12 और इसको बाकी में से सब्ट्रैक्ट कीजिए 19-12 विस 7 हाँ 7 से डिवाइड हो जाएगा 2 से भी डिवाइड हो रहा 7 से भी 14 से ड दूसरा रूल लगा है क्योंकि छोटा नंबर यह रूल लगा है बड़ा नंबर होता है तो हम लोग फिर लास्ट 3 डिजट को सब्ट्रैक्ट करने वाला रूल लगाते है तो आपको दोनों रूल यहाँ पर याद होना चाहिए ठीक है तो यह 14 का रूल था और भी 14 के लिए शुड़ भी डिविजिबल बाई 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 बोथ 3 एंड फाइव 15 से कोई नंबर तभी डिवाइड होगा जब वो 3 से भी डिवाइड हो जाए और 5 से भी 3 एंड फाइड दोनों होना चाहिए 3 से भी डिवाइड होना चाहिए और 5 से भी डिवाइड होना चाहिए तब 15 से डिवाइड होगा चेक करते हैं सबोज हमारे पास कोई नंबर है 1520 यह 15 से डिवाइड होगा कि नहीं कैसे चेक करेंगे 3 से भी और 5 से भी दोनों से डिवाइड होना चाहिए तो पहले 5 चेक कर नहीं हो रहा, इसका मतल़ यह number 3 से divide नहीं होगा, 5 से तो हो गया divide, 3 से divide नहीं होगा, 15 से divide नहीं होगा, 15 से divide ताँगा, जब दोनों में satisfy कर जाए, एक और number देख लिएता है, 2130, ये 15 से divide होगा की नहीं होगा, कैसे चेक करेंगे, हमको चेक करना 5 and 3, पहले 5 चक करते हैं 5 के लिए rule क्या last digit देखते हैं last digit हमारा यहां पर 0 5 से divide हो गया फिर हम लोग 3 चक करेंगे 3 का rule क्या सबको add करते है 2 plus 1 3, 3 plus 3 6 6 plus 6, 6 plus 0 6 ये 3 से divide हो रहा 5 से भी divide हो गया 3 से भी divide हो गया इसका मतलब 15 से divide हो जाएगा ठीक है friends तो ये था हमारा आज का divisility rule 1 to 15 का next session में हम लोग देखेंगे 16 to 25 या 30 जहां तक भी होगा हम लोग देख लेंगे और फिर आपको इसको अच्छे से रटलना दिमाग में एक दम ये fix होना आज ये जैसी numbers देखें तो आपको divide ना करना पड़ा आप देखते साथ बोले हाँ ये 14 से तो divide हो रहा 17 से तो divide होगा तो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखें Thank you friends